अस्सलाम वालेकुम जी। इरादा ये है जी एक सीरीज़ बनाई जाए, एक exisiting website है, उस website को इम्प्रूव किया जाए इन टर्म्स ऑफ कि उसमें क्लाइंट फर्स्ट की इम्प्लीमेंटेशन हो, उसमें एसईओ के मसलों को हल किया जाए, उसमें आ, उसकी जो पेज लोडिंग स्पीड है उसको बेहतर किया जाए और इसके अलावा इसमें मज़ीद देखा जाए कि और डिज़ाइन कैसे website का इम्प्रूव हो सकता है। ठीक है, तो सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है that is कि क्लाइंट फर्स्ट को इम्प्लीमेंट किया जाए। अब क्लाइंट फर्स्ट इस इस सीरीज़ को स्टार्ट करने से पहले you should be familiar with client first. अगर आपको क्लाइंट फर्स्ट का नहीं पता तो ये लिंक मैं आपके साथ शेयर करूँगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, आप इसको गो थ्रू करें। और क्लाइंट फर्स्ट कहता है जी client first helps us develop organized websites, ठीक है, इन Webflow. तो आप इसकी डॉक्यूमेंटेशन को देखें इसको सीखने के लिए और इसको जानने के लिए आप इस पेज को गो थ्रू करें। और उसमें हमारे पास ये exisiting website है, इसके अंदर क्लाइंट फर्स्ट को इम्प्लीमेंट करते हैं। तो मैंने सबसे पहले एक क्लोनेबल बना के रखा हुआ है और इस क्लोनेबल से हम लोग इसकी सारी स्टाइल्स को कॉपी कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे सारी स्टाइल जो क्लासेस हैं वो बनी हुई हैं सारी, तो मैं इन क्लासेस को यहाँ से करूँगा कॉपी और अपने प्रोजेक्ट में जाके पेस्ट करूँगा। तो मैं यहाँ से पेज रैपर पर क्लिक करता हूँ, इसको करते हैं कॉपी और अपने जाते हैं जी स्टाइल गाइड वाले पेज के ऊपर और यहाँ पे जाके इसको पेस्ट कर देते हैं। ठीक है, ओके जी, इसको पेस्ट करने के बाद यहाँ पे हमें एक मैसेज नज़र आ रहा है कि renamed four classes in order to avoid conflicts. ठीक है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल ये देखें यहाँ पे लिखा हुआ है पेज रैपर टू, हालांकि जब मैंने यहाँ पे इसको जहाँ से मैंने कॉपी किया था वहाँ पे सिर्फ पेज रैपर क्लास है, तो इसने यहाँ पे इसको रीनेम क्यों कर दिया? रीनेम इसलिए किया क्योंकि अगर मैं यहाँ पे जाके लिखूँ पेज रैपर, तो ये देखें पेज रैपर के नाम से पहले भी ये क्लास एग्जिस्ट करी थी और यहाँ पे जब सेम नाम की एक और क्लास में ला के पेस्ट करूँगा तो ये उसको रीनेम कर देगा। मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाता हूँ। वैसे मैं जब भी Webflow के प्रोजेक्ट के अंदर सेम क्लास ऐड करने जाऊँगा तो वो मुझे ऐड नहीं करने देगा। मैं यहाँ पे कहता हूँ जी मुझे पेज रैपर की क्लास एक और ऐड करनी है, वो कहेगा exisiting क्लास को यूज़ कर लो, आप नई क्लास नहीं बना सकते सेम नेम के साथ। ठीक है, वो कहता है जी exisiting क्लास आप यूज़ कर सकते हैं।
लेकिन अगर मैं कहीं और से ला के पेस्ट करूँगा तो वो पहले वाले की प्रॉपर्टीज़ को भी रखेगा, उस क्लास को डिस्टर्ब नहीं करेगा, और जो सेकंड क्लास उसी नाम से होगी वो उसका नाम चेंज कर देगा, जो कि उसने यहाँ पे किया। तो हम इसको किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं, इसको किस तरह से फ़िक्स कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे मुझे कुछ क्लासेस नज़र आ रही हैं, जैसे कि पेज रैपर टू है, पैडिंग सेक्शन लार्ज टू है, ये क्लास है, पैडिंग ग्लोबल टू है। तो हम इन क्लासेस को यहाँ पे फिक्स करते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसने कुछ बटन्स को, बटन्स की क्लासेस को ये रीनेम करेगा, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे जाऊँ तो आपको यहाँ पे सब के सब क्लासेस सही नज़र आ रही हैं। पैडिंग सेक्शन लार्ज है, इसमें टू नहीं है, पैडिंग ग्लोबल है, इसमें टू नहीं है, लेकिन यहाँ पे उसने उनको रीनेम करके उसके आगे टू टू ऐड कर दिया। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ क्लासेस स्टाइल मैनेजर के अंदर, मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ जी सबसे पहले पेज रैपर, और मैं इसको रीनेम कर देता हूँ। मैं कहता हूँ ये वाली ओल्ड क्लास है और इसको मैं रीनेम कर देता हूँ कि ये हमारी अब पेज रैपर हो गया, ठीक है। इसी तरह से मैं पैडिंग सेक्शन लार्ज है, मैं कहता हूँ जी पैडिंग सेक्शन लार्ज, इस क्लास को मैं कहता हूँ कि ये ओल्ड क्लास है क्योंकि मैं इसको बाद में डिलीट कर दूँगा, और ये जो हमारी है this one is the new one, ठीक है। इसी तरह से पैडिंग ग्लोबल है तो मैं कहता हूँ जी पैडिंग ग्लोबल को भी इसको ओल्ड कर देते हैं, इसको पैडिंग ग्लोबल कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा मसला हल हो गया। इसके अलावा इसमें बटन्स का भी है, मैं फॉर एग्जांपल बटन्स को जाके देखता हूँ तो ये देखें बटन को उसने क्या किया, बटन को उसने फोर असाइन कर दिया। हालांकि अगर अब मैं आपको यहाँ पे क्लोनेबल में दिखाऊँ तो यहाँ पे बटन की क्लास सिर्फ बटन है, ठीक है, लेकिन उसने यहाँ पे उसको रीनेम करके बटन फोर कर दिया। तो हम इसको भी वापस लेकर आते हैं। सो जो सिर्फ बटन वाली क्लास है, ये वाली क्लास है, इसको हम कहते हैं कि this is the button old, ठीक है। और ये जो ये क्लास है button four, button four this one, इसको हम कहते हैं कि इसको सिर्फ बटन कर दें, ठीक है। सो ये वाली वो क्लास, नई वाली क्लास जो भी हमने ऐड की है, सो देर इट इज़, ठीक है, बटन।
ओके जी, तो ये जो हमारा मसला था वो हल हो गया। अब उसके बाद हम प्रॉपर्टीज़ कुछ असाइन करते हैं। तो अगर हम होम पेज के ऊपर जाएं तो होम पेज के ऊपर हम सबसे पहले ये देखेंगे कि फॉर एग्जांपल एच वन टैग है तो एच वन टैग में um, कौन सा फॉन्ट यूज़ हो रहा है, साइज़ क्या यूज़ हो रहे हैं, कलर्स कौन से यूज़ हो रहे हैं। तो हमें ये कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज़ इसकी देखनी पड़ेंगी। इसी तरह से ये जो टेक्स्ट एलिमेंट्स हैं, यहाँ पे कौन सा फॉन्ट यूज़ हो रहा है, पॉपिंस यूज़ हो रहा है, पॉपिंस यूज़ हो रहा है। सो हर जगह पे पॉपिंस यूज़ किया हुआ है, चाहे वो डिस्क्रिप्शन है, चाहे वो हेडिंग है या चाहे वो बटन है, तो हर जगह पे पॉपिंस यूज़ हो रहा है। तो हम क्या करते हैं, हम जाते हैं जी स्टाइल गाइड के ऊपर और यहाँ पे जाके इस एच वन हेडिंग पे क्लिक करते हैं, ठीक है। और इस पर कुछ भी अप्लाई करने से पहले मैं यहाँ पे जाऊँगा जहाँ पे क्लासेस हम ऐड करते हैं, मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, एक पॉपअप आएगा और इस पॉपअप के अंदर मैं सेलेक्ट करूँगा ऑल एच वन हेडिंग्स को, ठीक है। और ये जो स्पेसिंग्स हैं इनको हम रिमूव कर देते हैं, we do not want these spacings. और यहाँ पे जाके हम टेक्स्ट करते हैं पॉपिंस, इसको कर देते हैं जी सेमी बोल्ड। और साइज़ हम अब हम जितने भी साइजेस जो यूनिट है हमारा वो हमेशा, चाहे वो स्पेस का हो चाहे टेक्स्ट का हो, किसी भी चीज़ का जो यूनिट है वो हम रैम यूज़ करेंगे। इसके हम आगे जाके बेनिफिट्स देखेंगे। तो मैं यहाँ पे करता हूँ जी फोर रैम, ठीक है, और हाइट कर देता हूँ वन पॉइंट टू डैश, ओके। इसी तरह से हम आते हैं एच टू हेडिंग्स के ऊपर, बल्कि एक और काम करते हैं, बॉडी का जो टेक्स्ट है उसको पॉपिंस कर देते हैं, पॉपिंस, ठीक है। और साइज़ हम कर देते हैं वन पॉइंट वन टू फाइव और ओके, और one point one two five is equal to, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, क्लाइंट फर्स्ट में जाते हैं, P X to rem calculator, मैं रैम की वैल्यू डालता हूँ one point one two five, that is equal to eighteen pixels. तो हमारी जो बॉडी टेक्स्ट साइज़ है that is going to be eighteen pixels, जो हमने यहाँ पे सेट किया one point one two five. By the way आप लोग ये क्रोम एक्सटेंशन इंस्टॉल भी कर सकते हैं, ठीक है। Client Finsweet Chrome extension आप लिखें, आप इसको इंस्टॉल करेंगे तो आपके Webflow डैशबोर्ड के अंदर ये वाला आइकॉन ऐड हो जाएगा। इसी तरह से हम एच टू हेडिंग्स के ऊपर जाते हैं, इसको हम लोग रीसेट कर देते हैं, इसको भी रीसेट करते हैं। This is going to be the semi bold, let's make it three rem and let's make it one point three dash, 1.2 डैश, ठीक है। इसी तरह से बाकी भी हेडिंग्स को सेट कर लेते हैं। एच थ्री पे क्लिक करते हैं, so this is going to be, um, 2.5 rems, ठीक है, and let's make it, um, 1.3 dash, 1.2 dash, ठीक है। और इसी तरह से बाकी हम देख लेंगे। बाकी अगर टैग्स हमें चाहिए होंगे कहीं पे तो हम ऑन द स्पॉट उसकी प्रॉपर्टीज़ को चेंज कर लेंगे, अदरवाइज़ जो मोस्टली हमारे टैग्स यूज़ होंगे वो, um, एच वन, एच टू और एच थ्री यूज़ होंगे हेडिंग्स के अंदर। इसी तरह से नीचे आते हैं paragraphs. So these are the paragraphs. यहाँ पे क्लिक करते हैं ऑल पैराग्राफ्स पे। ये स्पेसिंग्स हमें नहीं चाहिए क्योंकि हम स्पेसिंग के लिए क्लासेस को यूज़ करेंगे। पॉपिंस है, नॉर्मल है, 1.125 है, 1.5 डैश, ठीक है, इट्स ऑल गुड। इसी तरह से ब्लैक, इसको कोट पे जाते हैं, ब्लॉक कोट पे, इसको अगर हम रीसेट करें तो 1.125 और इसको भी रीसेट कर देते हैं, ठीक है। इसी तरह से हम और लिस्ट आइटम्स पे जाते हैं और लिस्ट आइटम्स पे जाने के बाद हमें कुछ प्रॉपर्टीज़, अब वो बॉडी कुछ बॉडी से उठा रहा है क्योंकि हमने जो बाय डिफ़ॉल्ट सेट की हुई है। ये देखें इसकी प्रॉपर्टीज़ कहाँ से आ रही हैं, इसकी प्रॉपर्टीज़ बॉडी से आ रही हैं, बॉडी ऑल पेजेस से। इसी तरह से I think it's all good. इसको हम बाद में देखेंगे कि हेडिंग स्टाइल एच वन में और एच वन में क्या डिफरेंस है, जहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ी वहाँ पे हम इसको डिस्कस करेंगे कि क्लाइंट फर्स्ट में ये क्या चीज़ है। बाकी I think it's all good. हमें बटन्स को देखना है सिर्फ, ठीक है। सो बटन्स को देख लेते हैं। बटन्स के लिए जी हमें कलर चाहिए, colour is going to be, sorry text colour हमें नहीं छेड़ना, हमें छेड़ना है जी इसका background colour. So background colour is going to be this dark red, और इसका जो बॉर्डर रेडियस है that is going to be 99 rem, बिल्कुल उसको राउंड कर देगा। और यहाँ पे जाके मैं रिमिक्स आइकॉन से मोस्टली आइकॉन्स यूज़ कर रहा होता हूँ, और यहाँ से एच वी जी का जो एम्बेड कोड होता है उसको मैं यूज़ करने की मैक्सिमम कोशिश करता हूँ, क्योंकि उसका फ़ायदा ये है कि हम इसकी आइकॉन की प्रॉपर्टीज़ को यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे जाके फिल में जाके लिखता हूँ करंट कलर, ठीक है। और ये देखें ये क्लास ऑलरेडी यूज़ हो रही है जो क्लाइंट फर्स्ट के अंदर एग्जिस्ट करती है। तो मैं कहता हूँ कि आइकॉन वन वन स्मॉल है, तो इसमें देखें विड्थ और हाइट वन रैम और वन रैम सेट हुई हुई है। मैं कहता हूँ जी आइकॉन वन वन मीडियम में क्या है जी, मीडियम में टू है। और मैं यहाँ पे एक और क्लास अपनी बना लेता हूँ। मैं कहता हूँ जी आइकॉन वन वन मैं स्मॉल असाइन करता हूँ, लेकिन मुझे one point five, one point five चाहिए, तो मैं इसी को करता हूँ डुप्लीकेट और इसको मैं अपना एक अपना नाम असाइन कर देता हूँ। मैं कहता हूँ जी दिस इज़ वन वन रेगुलर या this is icon one one button, क्योंकि ये बटन में यूज़ करना है मैंने, ठीक है। और इसको मैं यहाँ से कर देता हूँ one point five rem and one point five rem, ठीक है। तो ये मेरा एडजस्ट हो जाएगा। तो बाकी, बाकी बैकग्राउंड्स, टेक्स्ट कलर्स, ये हम साथ साथ देखेंगे कि हम इसको किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं। इसको देख लेते हैं। ओके जी, आई थिंक ये हमारी बेसिक चीज़ें हैं जो कि हमने सेट करनी थी, हमारी बेसिक चीज़ें सेट हो चुकी हैं। इसके बाद हम लोग, um, आई थिंक ये आपको स्क्रीन डिस्टर्ब नहीं कर रही होगी, आई होप सो। इसको थोड़ा सा और छोटा कर लेते हैं। ओके जी, इस डिव ब्लॉक को रिमूव कर लेते हैं। क्लाइंट फर्स्ट। अब स्टाइल गाइड को हम थोड़ा सा मज़ीद सेट कर, फॉर एग्जांपल हम कहते हैं कि दिस इज़ द, इसको भी रिमूव कर लेते हैं। We do not want this and we do not want this. So style guide, style guide is for dip tip foods, premium foods dot com, ठीक है। तो ये हमारा ये बिल्कुल पहला स्टेप है कि आपने exisiting website के ऊपर क्लाइंट फर्स्ट क्लोनेबल को किस तरह से कॉपी करना है और कुछ एडजस्टमेंट्स कैसे करनी है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर स्टार्ट करेंगे कि अब हमने अपने पेजेस के ऊपर उसको इम्प्लीमेंट कैसे करना है। बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी इंप्लीमेंट हो चुकी होंगी, ठीक है, लेकिन हम बहुत सारी चीज़ें इंप्लीमेंट करेंगे। फॉर एग्जांपल हम इस Structure को इम्प्रूव करेंगे और इसके साथ साथ मज़ीद चीज़ों को देखेंगे। So see you in the next one, thank you so much.